एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं रूही युंगजुन को एक पेपर देख के बोलती है, कॉल करके बोलने। युंगजुन कॉल करके बोलता है, मैं किडनैपर हूँ, रूही चाहिए तो तीस बिलियन रेडी रखो। ये देख रूही का अंकल का लॉयर रहता है। एंड ये रूही को पहले पढ़ाया भी था। वो पूछता है, रूही तुम्हारे पास है? वो बोलता है कि हाँ ये लो। रूही बोलती, नहीं नहीं, पागल हो क्या? वो बोलता है, नहीं नहीं, रूही मेरे पास नहीं है। वो बोलता है, मुझे उससे बात करनी है। फिर रूही उससे बात करती है, वो पूछता ठीक हो? वो बोलती हाँ ठीक ही हूँ, मर के। अजीब नहीं है? वो बोलता है, कुछ बोल नहीं सकते। वो बोलती, मेरी हेल्प करो, अंकल को जाके बोलना किडनैपर ने पैसा मांगा है और अगर नहीं देंगे तो बता देंगे कि सबको कि रूही ज़िंदा है करके। वो पूछता है कि मुझे क्या मिलेगा? फिर वहाँ न्यूज़ में दिखाता है कि एक और विटनेस मिला है जिसने देखा है कि रूही की बॉडी को पानी में फेंकते हुए, इसलिए पुलिस पानी में चेक कर रही है, बट समंदर की तेज लहरों से हो सकता है कि बॉडी चाइना चली गई हो, बोल नहीं सकते। फिर जिन आके बोलता है कि मैंने सारे शिप वाले को पैसा दे दिया हूँ। वो बोलता है कि ठीक है, चलो फिर हमारा पैसा लेने। यहाँ युंग जुन रूही से टेक के बारे में पूछता है। वो बोलती है कि कोई दूसरा रास्ता नहीं है, उस पर भरोसा करना होगा। वो पूछता है कि पैसा कैसे लेंगे? वो बोलती है कि डॉक्टर मो हेल्प करेगी। मेरे पापा ने ये रिसर्च पैसे के लिए स्टार्ट नहीं किए थे, बट उनको इन्वेस्टमेंट बहुत मिल गई है। जेडन जो है जिसे सिर्फ़ पैसा दिखता है, बट डॉक्टर मो जो है वो अलग है। मैं उनका काम आ रही हूँ तो वो भी मेरी हेल्प करनी चाहिए। ये सब डॉक्टर मो बाहर से सुन लेती है। उधर पार्क संग चीफ को बोलता रहता है कि केस सॉल्व नहीं हुआ है, बट चीफ बोल देता है कि शिव वाले ने बोला है युंगजू ने रूही को पानी में फेंका है और उसने ये देखा है। ऊपर से ऑर्डर आया है कि ये केस को जल्द से जल्द बंद करो। तभी उसका पार्टनर आके उसे बोलता है कि हेयन आई है, मतलब युंगजुन की एक्स वाइफ। फिर पार्क सन उसे पूछताछ करता है, उसे चिल्ड्रन के बारे में पूछता है, तो वो शुरू से बताती है कि जब वो घायल हो गई थी तो वो बहुत डरी थी, बट रोई नहीं क्योंकि उसे डर था कि डॉक्टर चॉय उसे वापस भेज ना दे ऑर्फनेज में। बट जब जख्म ठीक होने के बाद भी वो घर नहीं गई तो उसे पता चला कि जिससे उस जिससे वो घायल हुई थी उस वो एड्स के पेशेंट का था, इसलिए उसे एड्स हो गया है। बट तब भी डॉक्टर चॉय दिन रात मेहनत करके ठीक कर रहे थे उसे। फिर एक साल बाद जब वो घर गई तो उसने देखी कि डॉक्टर चॉय ने दूसरे बच्चे को अडॉप्ट किए एंड ये जो है वो रूही के फादर रहते हैं। फिर पार्क सन पूछता है जब वो इतनी मेहनत कर रहे थे तुम्हें ठीक करने के लिए, फिर क्यों छोड़ दिया तुम्हें? वो बोलती क्योंकि मैं उनकी उम्मीद पे खड़ी नहीं उतरी इसलिए। डॉक्टर चॉय पूरी जिंदगी एक्सपेरिमेंट में लगा दिए थे। आपको क्या लगता है सिर्फ मुझे और डायरेक्टर को ही अडॉप्ट किए है? डॉक्टर चॉय ने ऑफिशियली तो सिर्फ डायरेक्टर को ही अडॉप्ट किए हैं, बट ऐसे बहुत सारे बच्चे को अडॉप्ट किए हैं फिर उनको रिजेक्ट कर दिए। डॉक्टर चॉय ब्रेन के फंक्शन पे काम कर रहे थे एंड जो उनकी उम्मीद पे खरा नहीं होता तो उनको वो रिजेक्ट कर देते थे। वो रूही के एक्सपेरिमेंट के बारे में कुछ नहीं बताती है।
फिर पार्कसन पूछता है कि चेलवन से कब मिली थी। वो बताती है कि चेलवन हमेशा खुद को दोष देता था मुझे रिजेक्ट होने की वजह से, इसलिए मुझे डोनेशन भेजा करता था ग्रेजुएशन तक। फिर मुझे लगा कि अब रिश्ता खत्म हो गया है, बट फिर काली रात वापस आ गई। तीन साल पहले उसको वापस एड्स हो गया, फिर उसको सब पे गुस्सा आ रहा था। तब वो न्यूज़ देखती है डॉक्टर चाय के मरने की। वो उनके फ्यूनरल पे जाती है, वहाँ वो चेलवन से मिलती है एंड वो आखिरी बार था। पार्कसन उसको पूछता है कि क्या तुम्हारी वजह से चेलवन ने डायरेक्टर के घर सीसीटीवी लगाया? वो बोलती आपको ऐसा लगता है? वो फिर उसको बताता है कि चेलवन चोरी करने गया था बट मर्डर कर दिया है और कल युंगजुन ने रूही की बॉडी पानी में फेंक दिया है। वो बोलती नहीं, युंगजुन ऐसा नहीं कर सकता है, बच्चे के साथ तो कभी भी नहीं करेगा वो। वो पूछता है कि क्या किडनैपिंग में तुम्हारा हाथ था? वो बोलती नहीं। फिर पूछता है तुम मर्डर वाले रात कहाँ थी? वो बताती है कि वो हॉस्पिटल में एडमिट थी। पार्कसन फिर उसको बाहर छोड़ता है और बोलता है कि ज़रूरत पड़े तो फिर बुलाऊंगा। जाते जाते लास्ट बात उसको बोलता है कि युंगजुन बाकी किडनैपर जैसा नहीं है, वो रूही की फिक्र करता है, मुझे नहीं लगता है कि उसने किडनैपिंग किया होगा। वो बोलती मुझे भी नहीं लगता, बोल के चली जाती है। फिर पार्कसन अपनी चीफ को बताता है कि रूही की बॉडी में जो अब्यूज का निशान था वो डायरेक्टर उस पर एक्सपेरिमेंट करने का था, मुझे इसको और खोदने की परमिशन दीजिए, मुझे लग रहा है कि युंगजुन का इस्तेमाल हो रहा है। उधर देखते हैं कि अंकल जेडन को डायरेक्टर के घर ले जाता है मैनुअल के लिए। जेडन देखता है कि खाली तिजोरी है। अंकल पूछता है कि ऐसा भी क्या ढूंढ रहे हो जो डायरेक्टर की प्रॉपर्टी से ज़्यादा कीमती है? वो बोलता बोल नहीं सकते हैं। फिर वो उनका बुक शेल्फ देखता रहता है, तभी उसके अंकल को कॉल आता है। वो जेडन को बोलता है कि अभी के अभी यहाँ से निकल जाओ। फिर ये लोग बात करते रहते हैं। टेक वो लोग को बताता है कि किडनैपर ने तीस बिलियन मांग रहा है, अगर नहीं देंगे तो सोशल मीडिया पे प्रूफ डाल देगा कि रूही जिंदा है। उसका अंकल बहुत टेंशन में रहता है और जेडन को बोलता है यही संभाल रहे हो, तुम्हें सच में पता है कि रूही कहाँ है? जेडन फिर टेक से जाके पूछता है क्या सही में किडनैपर ने तुम्हें कॉल किया, तो बताओ कैसी आवाज़ थी? तो वो उसको बताता है कि शांत किस्म की थी और लड़की की थी। अंकल बोलता है किडनैपर तो लड़का था ना? वो बोलता है कि मुझे लड़की ने की थी। ऐसा बोलने उसे रूही नहीं बोली थी ताकि चेक कर सके जेडन विश्वास करता है कि नहीं। फिर जेडन गाड़ी में जिन को पूछता है कि पुलिस कुछ कर रही है क्या? वो बोलता है कि नहीं, बट युंगजुन के बारे में कुछ पता चला है। यहाँ रूही लैपटॉप में केस के बारे में देखती रहती है डॉक्टर मो का हॉटस्पॉट लेके। युंगजुन उसको पूछता है सब देख लिया? वो बोलती कि नहीं, मैं कुछ देख लेती थी ना तो मुझे कभी भूलती नहीं थी, बट वो सायरन याद करने के लिए मुझे बहुत टाइम लग गया। वो बोलता है कि तुम्हारी याददाश्त आ गई है ना? वो बोलती हाँ लगभग तो आ गई है, बट मर्डर वाले दिन का याद नहीं आ रहा है। मेरे डैड मुझे दो इंजेक्शन लगाया करते थे, एक ब्रेन का और एक बॉडी रिलैक्स होने का। मुझे हमेशा याद रहता था एक्सपेरिमेंट से पहले और बाद का, बट इस बार ऐसा नहीं है। मुझे लगता है कि मर्डर वाले दिन मेरे बॉडी में दूसरा कुछ इंजेक्शन दिए हैं।
तभी मेरी याददाश्त ऐसी हुई है। उसे परेशान देख के युंजुन उसे समझाता है कि बुरी याददाश्त को भूल जाना ही बेहतर होता है। वैसे आज खाना नहीं मिलेगा क्या? तुम्हें नहीं खाना क्या? तो तुम तो कभी खाना नहीं भूलती थी। वो बोलती, पता नहीं, आजकल मुझे भूख नहीं लगती है, हो सकता है याददाश्त की वजह से हो रहा हो। फिर वो डॉक्टर मो से बात करती है। डॉक्टर मो बोलती कि तुम्हें पता था ना कि मैं तुम्हारी बात सुन रही हूँ। वो बोलती, मुझे लग रहा था कि सुन रहे होंगे, अगर मैं जेडन के साथ कोरिया के बाहर चली गई तो आपकी बेटी इस एक्सपेरिमेंट का हिस्सा नहीं बन सकती है। वो बोलती है, डायरेक्टर को छोड़ के देखा जाए तो जेडन के पास ज़्यादा शेयर है, इसलिए मैं रोक भी नहीं पाऊंगी। वो बोलती तुम नहीं चाहती हो ना कि मैं जेडन के साथ जाऊँ? हम दोनों एक दूसरे पे भरोसा नहीं करते हैं, बट करना होगा हम दोनों के लिए। अभी सबसे पहले काम है कि मेरी मेमोरी पूरी तरह वापस लाने की। तभी विला में जेडन आके युंजुन पे वास तोड़ता है और उसे पूछता है कि कौन हो तुम, बताओ, इस किडनैपिंग में कोई दूसरा भी शामिल है ना? तुम्हारी एक्स वाइफ पुलिस गई थी और उसने किडनैपिंग का पैसा भी मांगी है। जिन बेसमेंट में से टेलीफोन लेके आता है जिसे ये लोग ने बात किए थे। जेडन ये देख के बहुत गुस्सा करता है और युंगजुन को बहुत मारता है। फिर पूछता है कि तुमने हेयन को कॉल करके अब बोले हो क्या पैसा मांगने, वही ये सब की है ना, तुम तो बस उसको फॉलो कर रहे हो ना। वो बोलता है मैंने किया हूँ सब। जेडन बताता है कि हेयन और डायरेक्टर का मर्डर पहले से ही जानते थे एक दूसरे को, उसको सब कुछ पता है डॉक्टर चॉय के प्रोजेक्ट के टाइम का, तो तुमने इसलिए मर्डर करके किडनैपिंग किए हो ना। रूही बोलती सच है क्या? वो बोलता मुझे मर्डर का नहीं मालूम है, बट किडनैपिंग मैंने किया हूँ। अब जेडन गुस्से में उसके ऊपर गन रख के लास्ट बार पूछता है कि बताओ तुम्हारी वाइफ ने ही ये सब करवाई है ना? वो कुछ भी नहीं बोलता। रूही बोलती चुप क्यों बैठे हो, बोलो। उसी ने इसको बोली थी किडनैप करने। फिर रूही उसको सब कुछ बता देती है। युंगजुन बोलता है कि मैंने बोला था ना हिया को देखभाल करने के लिए कोई चाहिए। जेडन बोलता है कि अगर उसी ने किडनैपिंग का पैसा मांगी हो तो? युंगजुन बोलता है कि उसको छूना भी नहीं। वो बोलता है तुम कभी भी मर सकते हो, इसलिए ज़्यादा टफ बनने की कोशिश मत करो। फिर रूही युंगजुन को पूछती तुम्हारी वाइफ मर्डर को कैसे जानती है, वो भी तीस साल से, दोनों का अफेयर था क्या? वो बोलता क्या बोल रही हो, बट जेडन को सब कुछ पता कैसे चला हेयन और पुलिस के बीच में बात जो हुई थी? वो बोलती जरूर कोई गद्दार होगा, अच्छा है अगर पुलिस की नज़र है तो मतलब हेयन सेफ है। फिर डॉक्टर मो घर जाती रहती है। जेडन उसे रुकवा के बोलता है कि बेटी से मिलने जा रही हूँ, क्या नाम था? आ बोयल। वो बोलती मेरी बेटी का नाम मत लो। वो बोलता है लगता है हमारा गोल अलग है, बट लास्ट में सेम हो जाएगा, मैं ज़्यादा पैसा कमाऊंगा और तुम्हारी बेटी रूही की तरह बन जाएगी। फिर डॉक्टर मो अपनी बेटी से जाके मिलती है। वहाँ जिन और जेडन हेयन से मिलने जाते हैं, बट देखते हैं कि पुलिस वो उसका पीछा कर रहे हैं। यहाँ पार्क संग और पार्टनर हॉस्पिटल आते हैं डॉक्टर यून के बारे में पूछताछ करने के लिए। वहाँ के नर्स बताते हैं कि डॉक्टर यून बहुत ज़्यादा बात करने वाले थे, दूसरों की चुगली करते थे, इसलिए उनकी किसी के साथ बनती नहीं थी, वो सिर्फ चेलवन से ही बात करते थे। पार्क संग पूछते कैसी बातें करते थे। वो लोग बताते कि डॉक्टर के बारे में भी बोले थे कि उनकी वाइफ से उनका जमता नहीं है, इसलिए उनका अफेयर था।
वहाँ दिखाता है कि टेक रात में विला जाके दोनों का वीडियो बनाता है। फिर वो उसके अंकल को कॉल करके बोलता है कि किडनैपर ने मुझे वीडियो भेजा है। जेडन जिन को ऑर्डर देते हैं कि सब पे नजर रखने। यहाँ रूही और युंगजुन बीच पे खेलते रहते हैं। वहाँ ये लोग उसका वीडियो देखते हैं। ये वीडियो ईमेल से आई रहती इसलिए वो ट्रैक नहीं कर पाते हैं। जिन अपने आदमियों को कॉल करके पूछ तो वो लोग बताते हैं कि डॉक्टर मो पेशेंट देख रही है, हे एंड वॉशरूम गई है, उसके पीछे पुलिस वाले भी जाते हैं। फिर तभी ये लोग को कॉल आता है, जिन कॉल को ट्रैक करने के लिए रेडी रहता है। फिर कॉल पर एक औरत बोलती है कि सब है यहाँ पर, पैसा कहाँ और कितने बजे रखना है ये बोलने के लिए मैंने कॉल की हूँ। जेडन बोलते हैं तीस बिलियन कुछ ज़्यादा नहीं है ग्यारह साल की बच्ची के लिए। वो बोलती है कि तुम्हें अच्छे से पता है कि तीस बिलियन से ज़्यादा उसकी वैल्यू है। जिनको लोकेशन रशिया दिखा रहा था। वो बोलती है कि तीस बिलियन को बीस कचरे के बैग में रखना और चार जगह पे रखना, तुम्हारे पास कल रात तक का टाइम है। वो बोलता पॉसिबल नहीं है। वो बोलती है कि मैं नहीं जानती, वो तुम्हारा काम है। उधर उसका आदमी हेयन को पकड़ लेता है, बट पुलिस वाला रहता है तो उसे जाने देता है। यहाँ जेडन पूछता है रूही को कैसे दोगी? वो बोलती है पैसा मिलने के बाद रूही को घर छोड़ दूंगी। वो हंसता रहता है और बोलता है कि अगर बात नहीं सुना तो। वो फिर मेल पे लिंक भेजती है जिधर उसने रूही का वीडियो यूट्यूब पे डाल दी है कि अंक रूही को मारा हुआ साबित किया है, जल्दी डिसाइड करो, व्यूज बढ़ते जा रहा है। वो बोलता है ठीक है। फिर पूछता है रूही तुम्हारे साथ है? तभी रूही की आवाज़ आती है कि बचाओ अंकल बचाओ। जिन कॉल करके पूछता है तो वो लोग बोलते हैं कि इधर ही है। फिर दिखाता है कि रूही एक्टिंग करके ऑडियो रिकॉर्ड करती है एंड ये औरत डॉक्टर मो रहती है। यहाँ इसका अंकल बहुत भड़का रहता है और जेडन पे चिल्लाता है, उसको थप्पड़ भी मारता है। टेक को बोलता है कि रिपोर्टर को कॉल करके बोल दो कि रूही जिंदा है। तभी जेडन उसका सर पटकता है और बोलता है कि अभी ये सोचो कि तीस बिलियन कैसे देंगे हम, मैं खुद संभाल लूंगा ये सारा कुछ। उधर जेडन के आदमी युंगजुन को चेक करके उसे रूम में बंद कर देते और बोलते हैं खाना तुम्हारे रूम में भेज देंगे। इधर ये लोग पैसा को बैग में रखते हैं, लोग हेयन का पीछा करते हैं। पाकिस्तान को भी ये लोग बताते हैं कि एक और कार है जो कब से पीछा कर रही है हेयन का। यहाँ पर रूही बोलती है कि ये डब्बा मिस्टर युंग को दे दो, वो ज़्यादा खाते हैं, मुझे भूख नहीं है। फिर वो लोग जाके डब्बा दे देते हैं तो उसमें फ़ोन रहता है और पुलिस का कार्ड भी जो उसे डॉक्टर मो ने दी थी। जिडन जिन को ऑर्डर देता है कि विला के सारे आदमी इकट्ठा करो और उस किडनैपर को पकड़ो। जिन बोलता है सही रहेगा क्या विला में कम आदमी रहे तो? वो बोलता है कि कुछ हुआ तो गन से उड़ा देना। फिर उसके सारे आदमी बैग रखते हैं बताए हुए जगह पे। फिर एक ट्रक आती है और सारे बैग लेती रहती है। यहाँ युंगजुन को कॉल आता है निकलने के लिए तैयार रहो। फिर वो रूम में आवाज़ करता है तो वो लोग रूम खोल के जाते हैं। तभी रूही लाइट ऑफ कर लेती है। युंगजुन सभी से लड़ के लोग को मारता है और फिर नाचता रहता है। उधर सारे गुंडे ट्रक को घेर लेते हैं और उसे मारते रहते हैं। उधर जेडन डॉक्टर मो और टेक की कार को रुकवा के बोलते हैं आखिर ढूंढ ही लिया गद्दार कहीं की।
इधर ट्रक में से पाकसंग निकलता है और बोलता है कि गन नीचे करो, मैं पुलिस से हूँ। एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। आगे देखते हैं कि क्या सही में दोनों जान बचा लिए हैं जेडन से या फिर और मुसीबत उनका इंतजार कर रही है आगे।
तो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.